आप सोसाइटी के प्रेशर से कुछ अलग बनने का प्रिटेंड तो कर सकते हो पर आप जो हो वो छुपा नहीं सकते हैं हलो फ्रेंड्स आज के हमारी मूवी बीलो हर माउथ ही इसी थीम पर बेस्ट है इस मूवी में हमारी में क्यारेक्टर उसके सेक्शलिडी को फिर से डिस्कवर करती है इस मूवी की केमिस्ट्री बहुत ही अच्छी है तो डारेकली एक्स्पिनेशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होती है और हम देख सकते हैं कि हमारी मेन क्यारेटर जिसका नामे डैलेस एक लड़की के साथ इंटिमेट हो रही थी इंटिमेट हो जाने के बाद डैलेस की गल्ट्रेंड ने उसे आई लव यू कहा डैलेस इस ताइम पर कोई भी कमिटमेंट चाहती नहीं थी उसने सोचा तो था कि अपनी गल्ट्रेंड के साथ उसे सीरियस होना चाहिए पर उसने अपना मैंड चेंज कर लिया यही पर वो उससे ब्रेक अप करकर वहाँ से चली जाती है डैलेस एक्चुल में एक रूफर है यानि की लोगों के रूफ वेगरा रिपेर करने का काम वो करती है एक दिन ऐसे हो काम कर रही थी और उसने जाजमीन को नोटिस किया जाजमीन हमारी और एक मेंड क्यारिक्टर जगाने लगती है उसके उपर चड़ कर वो उसे जगा देती है वो इंटिमेट होना चाहती थी और उसके बॉइफ्रेंड को किसी काम से बाहर जाना था वो अपने नेल्स पर जब नेल पॉलिश नोटिस करता है तो बहुत ही गुस्सा हो जाता है नेक्सिन में हम देखते है कि आज जी डेलस का ब्रेक अप हुआ है तो बहुत ही अफसेट थी उसके एक फ्रेंड उसके घर पर आई और ये दोनों मिलकर आज कलब जाने वाले है यही पैरलल में हम देखते हैं जाजमीन का बॉइफ्रेंड किसी काम के लिए दो तीन दिनों के लिए बाहर जा रहा है ये दोनों एक बहुत ही सिरियस रिलेशनशिप में है अब शादी भी करने वाले है जाजमीन आज अकेली थी तो उसके एक फ्रेंड उसे कमपनी देने के लिए आगे नेक्सिन में हम देखते हैं डैलस और उसके फ्रेंड ये दोनों एक पार्टी में आगे यहां की जो बार उन्होंने एक लेडिस पार्टी देखी जाजमीन इसमें जाने के लिए कतार रही थी क्योंकि एक लेजबियन पार्टी थी पर उसकी फ्रेंड उसे ले जाती है पार्टी में जब जाजमीन वाश्रूम में गई तो उसे डैलस मिली उससे कहती है कि तुम मुझे जानी पहच में जाजमेन को सही नहीं लग रहा था तो ज़रा एर के लिए वो बाहर आ गए उसके पीछे बीचे टैलस भी आती है डैलस ने अब जाजमेन के हाथ में रिंग नोटिस की यह देखकर अपनी सिंपधी वज़ता ती है जाजमेन कहें थी कि इतना बुरा भी नहीं है वो बहु जाजमेन को हमेशा इंटरस्टेट रखती हूं डैलस ने कनफेस किया किसी के साथ भी इंटिमसी दिखाओ इतनी इमोशनल नहीं हूं वो उसके पास आगए और कहती है कि शायद तुमारे साथ कुछ अलग होगा उसे वो किस कर लेती है जाजमेन भी उसे किस करने लगे उसन और को उसने किस किया उसे बहुत ही अजीब महसुस हुआ था उसके फ्रेंड उससे कहती है कि जादा वरी मत करो तुम हमेशा अपने बॉइफ्रेंड के साथ फेत्फुल रही हो उसे बहुत ही गिल्टी लग रहा था रात में उसने अपने बॉइफ्रेंड को कॉल किया और क फिन चावर में गया। डालस को Imagine करकर उपने आपको प्लीज करती एग्रेश में जासमीन अपने काम क्या करते हो उसने कहा कि मैखथन में काम करते हो डालस कहते है यह जो कामकरते हो मैरी खुद की कमपनी है वो उसे अपना डॉमिनेंस दिखा रही थी है फिर वो उसके पास आकर गहती है यहाँ काम करने का आज मेरा लास्ट टे है अगर तुम चाहो तो हम दोनों हैंग आउट कर सकते हैं इविनिंग तक मैं यही हूँ जाजमिन सिर्फ ओके कहकर यहां से चली यह दोनों बार में आये तो डैलस जाजमिन को देखकर स्टेर कर रही थी वो उसे उसके जॉब के बारे में भुशती है जाजमिन कहती है मुझे न्यूयॉक में काम करने की opportunity मिली थी मेरे boyfriend का यह जौब है तो छोड़कर हम नहीं जा सकते थे डैलस कहती है कि तुम्हें जान उसे किस कर लेती है यह दोनों फिर स्टीट में आकर make out करने लग गया डैलस जाजमिन को अपने घर लेकर गई यह दोनों intimate हो जाते है सुबह और बार जाजमिन को डैलस का childhood photo मिला इसमें डैलस ने boy की कबड़े पहने हुए थे इस पर डैलस कहती है और मेरी मदर मुझे कहा क करती थी या अगर मैं boys की तरह dress up करूंगी तो मैं hurt हो जाओंगी वो चाहती थी कि उसकी मदर उसे accept करें पर कभी उसने किया नहीं यह दोनों decide करते हैं कि आज का दिन एक दूसरी के साथ spend करेंगे डैलस जाजमिन से कहती है कि मैं generally मेरे past के बारे में बात नहीं करती पर तु इसकी मदर ने उसे university में भी भेजा था पर वो मानी नहीं अपने खुद की company खोल कर और वो यही काम करती है जाजमिन फिर अपने teenage के बारे में बताती है कहती है कि मेरी एक friend थी एक summer में हम दोनों एक दूसरे के बहुत ही पास आ गए थे एक दिन घर पर मैं उसके साथ make out कर थी तब ही आजाना इसे मेरी मदर आ गए उसने मुझे बहुत मारा था मुझे लड़कों के साथ date करने के लिए force किया आजमिन हमेशा से एक लेजबियन थी पर अपनी मदर की वज़े से उसने अपनी sexuality को surprise करकर रखा था वो अब Dallas को देखती है तो उसे अपनी friend की याद आत सुबा होने के बाद भी intimate हो गए अब जाजमिन को घर जाना पड़ेगा क्योंकि उसका boyfriend आ रहा है डालस कहती है कि मुझे goodbye पसंद नहीं है वो उसे घर छोड़ने के लिए पर जाने देने के लिए ready नहीं थी वो उसे रिजाती है और intimate होने के लिए घर में आ जाते है पैरलल उसे मनाने के लिए उसके पीछी पीछे गई जाजमिन का boyfriend कहता है कि मैं वही खड़ा था और तुम दोनों ने मुझे notice भी नहीं किया तुम उसमें खोच चुकी थी है जाजमिन कहती कि please मुझे माफ कर दो हमारी relationship जैसे पहली थी उसे repair करने के लिए मैं कुछ भी कर सकती हू उसका boyfriend कहता है कि अभी के अभी जा और डैलस से break up करकर आओ वो फिर डैलस के पास आकर उसे कहती है कि मैं break up करना नहीं चाहती है पर उसे करना पड़ेगा वो इस engagement को तोड़ नहीं सकती है यह दोनों बहुत ही hurt थे पर इन्होंने break up कर लिया रात में जाजमिन का boyfriend उसे कहता है जिस तरीके से तुम डैलस के साथ intimate हो रही थी उस तरीके से तुम कभी भी मेरे साथ नहीं हुई इस break up की वज़े से डैलस भी बहुत ही डिस्टब थी वो एक बार में आई और बहुत ही जादा ड्रंग हो गए ड्रंग होकर ही अपनी ex-girlfriend के पास बोच गई उसके साथ व तो मेरे साथ खुश नहीं रहपाऊँगी उससे sorry कहती है नेकसीन में हम देखते हैं जाजमीन अपने boyfriend के साथ हुआ या जासमीन अपने boyfriend के साथ थी है वो उसके साथ intimate हो रहा था पर जासमीन नहीं कर नहीं पाएkey वो intimate होते होते ही रोह ने लगती है उसने realize किया कि वो डैल लेज़ भी सुनकर खुश थी और ये दोनों अब एक साथ है आगे अपनी रिलेशनशिप को एक कंटिनू करेंगे जाजमीन को अपनी मदर की वज़े से अपनी सेक्शुलिटी को रिप्रेस करकर रखना पड़ा था वो डैलस से मिली डैलस भी बहुत ही इमोशनली स्काट थी वो जाजमीन को बहुत ही लाइक करती थी तो उसके साथ उसने कुछ भी सिक्रेट्स नहीं रख्या जो भी हुआ उसके बाद एक दूसरी के साथ रहने का रास्ता इन्होंने ढून लिया है इसे के साथ आज के वीडियो हम खतम करते हैं गर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देजेगा मैं बहुत सारी मुवीज लेकर रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब कर देजे बेल नोटिवेशन आइकन दावने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमो के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप ने आपका खैल रखिया